अब आपने जो क्लिप देखी जो वीडियो देखी वो फ्राइंग पैन के उपर ही फोन को अटेच करके शूट करी गई है फोन से इसके एडिटिंग भी फोन में ही हुई है जाज की वीडियो में आप देखेंगे कि अगर हमारे पास में गिंबल नहीं है वीडियो शूट करने के लिए अपने फोन के साथ और अगर हाथ से शूट करते हैं तो वीडियो बहुत ही शेकी आती है हिल जाती सारी तो तीन ऐसी ट मैं फोन यूज कर रहा हूँ इसके अंदर मैं कैमरा की सेटिंग्स पर जाकर इसको 60 fps पर शूट करूंगा क्योंकि हम जतने ज्यादा फ्रेम पर शूट करेंगे हमारी वीडियो उतनी अच्छी शूट होगी और हमारी वीडियो उतनी अच्छी एडिट होगी अगर आप भी ट्राइ करें आपके फोन में मैक्सिम्म 30 fps पर इससे जादा नहीं है तो अब 30 fps पर भी कर सकते हैं कोई दिकत नहीं है थोड़ी सी स्मूधनेस कम होगी लेकिन फिर भी अच्छी वीडियो बन सकती है बाकी तो आयलिटिंग के ओपर भी डिट करता है तो हम स्टार्ट करते है अपने सबसे पहली टिप के साथ इस टिप में हमने फोन को पकड़ने का तरीका देखने है कि अगर हमारे पास उन्मंको पूरा टाइट कर देना है पूरा स्टर्फ अब जो हमारी आम्स है उनसको भी सीधे कर देना है बहुत कम से कम फोल्थ हो मतलब almost तीरी टाइप और और अब हमारी arm stiff है, पूरी tight है phone को हमने अच्छे तरीके से दोनों हाथ उसे पकड़ लिया है तो अब हमारी body, जहां जहां जैसे जैसे move करेगी न अपने हाथों को बिना हिलाए हमने move करना है अब जान से दिखे मेरे पैनों को, मेरे हाथों को जैसे जैसे body जा रही है मेरी, हाथ अपने अप वैसे वैसे side में जा रहे है हाथ की अपनी कोई movement नहीं होगी, body के साथ साथ में ही जाएंगे तो अब अब अभी screen पर देख सकते हैं, जो scene चल रहा है न पीछे अब जो mobile के अंदर video record हो रही है, वो आप साथ साथ में देख सकते हैं कि जो scene में record कर रहा हूँ, exactly जो मेरे phone के अंदर recording चल रही है वो screen पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो अब भी ध्यान से देखिए and action तो इस तरीके से हमारी ये video record हो जाएगी एन उसको अपने phone के अंदर ही, ये smooth action cam slow mo, I think यही नाम है तो इसके अंदर पहले मैंने slow fastly चीज़ कर दी थी एन उसके बाद in shot app के अंदर, music लगा के end और color correction हो गए रहा करके थोड़ी पाद editing करके, ये video phone के अंदर ही तयार होगी थी तो ये थी हमारी पहली टेपलिस के अंदर हम बिना किसी भी equipment के, सिरफ phone के साथ ही अपने हाथों के साथ, एक smooth stable video shoot कर सकते हैं तो guys अब हमारी second tip, इसके अंदर हम यूज़ करेंगे tripod, क्योंकि gimbal हरी के पास available नहीं होता, लेकिन tripod मुझे लगता है अब तो हर के ले भी सकता है हम इसे थोड़ा सा low angle shoot करेंगे, यानिकि अपने model की height से थोड़ा सा नीचे से अगर angle बनाना हो, तो उसमें tripod बहुत ही कामा सकता है क्योंकि अपने हाथ से अगर shoot करेंगे तो जादा नीचे लेके जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो tripod वहाँ पर कामा सकता है और तीनों legs को ना एक साथ ही पगड़ना हमने हाथ में, तो इसमें भी मैं simply अब देखिए, मेरा एक हाथ है मेरी body के पीछे, और दूसरे हाथ से ने मैंने बिलकुल tight पगड़ लिया tripod को, और वो हाथ जिसमें tripod है वो बिलकुल भी नहीं हिलाना अपने आप, मतलब body के साथ स इसको editing करने के बाद हमने ऐसा बना दिया अब गईज हमारी third tip, इस tip के अंदर मैं यूज़ कर रहा हूँ ये frying pan ये मुझे लगता है हरी की kitchen में तो हो गई, और इसके उपर डबल side tape, जो दो side वेली tape होती है न, वो हम थोड़ी से लगा देंगे और अब tape के उपर सबसे बहले हमने वो चिपकाना है, वो tripod का जो holder होता है, जाए selfie stick के उपर भी लगा होता है, छोटा सा holder होता है ये वैसे भी I think, 60-70 रुबे का मिल जाता है Amazon पे शायद, तो ये वाल ओपर चिपका के, एन इसके अंदर अपने phone को हमने लगा देना है अगर पाई चांस phone stable नहीं हो रहा, वो side side में आ रहा है, थोटा सा गिर रहा है side को, तो यहाँ पर हम कोई लकड़ी का piece या कागस का तुकड़ा, या जैसे मैं साबून मेरे पास पड़ा था, तो साबून को लगा दिया था नीचे, ताकि phone का balance ना खराब हो अब यहाँ पर एक जरूरी बात, phone कम ध्यान से रखना है, और कोशिश होनी चाहिए कि जो double side tape है ना, वो नहीं हो, क्योंकि उसमें जो गूंद है नो गम है, वो ताजी हो, मतलब वो पुरानी ना हो जादा, क्योंकि मेरी वाली जो double side tape है ने थोड़ी सी पुरानी सी थी, त अब यह इस तरीके से वीडियो को शूट किया, यह वीडियो शूट करने के बाद हम इस तरीके से वीडियो मिल गी हमारी, पिछे रो, वो करते हो यह ना, पिछे रो ना, जाते रो वाक करो वापिस, आज़े, और इसको एडिट करने के बाद हमने इस तरीके से कर दिया वाक कि अगर आपको इस वीडियो के एडिटिंग देखनी है कि मैंने एडिट कैसे की फोन के अंदर, तो आप कॉमेंट करके जूरूर बताएं अगर आपको इस वीडियो में इससे कुछ अच्छा नया देखने को सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ Facebook, WhatsApp, Instagram पर शेयर भी करें कि आपके दोस्तों के कुछ अच्छा नया देखने को सीखने को मिले आपके मिलते हैं अगली वीडियो में हम इसे बोब खगा नया देखने को सीखने को आपके में अजाम